Welcome to step up IAS, स्वागत है आप सभी लोगों का The Indian Express के एडिटोरियल डिस्कशन में। आज है 26 जून 2019। तो चलिए अपने डिस्कशन की ओर आगे बढ़ते हैं और सबसे पहले ये देख लेते हैं कि आज हमारे पास ऐसे राइटिंग के लिए क्या है। आर्टिकल्स के पर्सपेक्टिव से बात करें तो आज हमारे पास तीन इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं, जिनमें से दो आर्टिकल्स मैं कवर करने वाला हूं, एक आर्टिकल मैम कवर करेंगी। इमरजेंसी के ऊपर आज एक आर्टिकल पब्लिश किया गया है जो कि बहुत ही अच्छा है, उसे मैम डिटेल वे में कवर करने वाली हैं। कोटेशन फ्रैंक स्मिथ का आज हमारे पास है, nature is honest, there is no meanness in her composition, she has no time for fools. जब भी आप बात कर रहे हो कि एनवायरनमेंट को प्रिजर्व करना ज़रूरी है, क्योंकि नेचर बिल्कुल ऑनेस्ट है, उसमें कोई मीननेस नहीं है, और अगर हम बेवकूफ़ी करते रहेंगे बार बार, nature will not abide, nature will not bear, वो रिस्पॉन्ड करेगी। और नेचर के रिस्पॉन्स करने का तरीका कैसा होता है यू नो बेटर, और उसके क्या कंसिक्वेंसेस होंगे वो भी हमें पता है। तो हमें बेवकूफ़ी नहीं करनी चाहिए, नेचर को कंजर्व करने का प्रयास करना चाहिए। आगे बढ़ते हैं, शुरुआत करते हैं पहले आर्टिकल के साथ, ईज द टेंशन, पेपर थ्री से टॉपिक को जोड़िए इकोनॉमिक ग्रोथ एंड डेवलपमेंट वाले पार्ट से। विरल आचार्य जो कि आरबीआई के डिप्यूटी गवर्नर रहे हैं, उन्होंने अभी अपने पद से रिजाइन कर दिया है। उसी बात को संज्ञान में लेकर लेकर इस आर्टिकल को पब्लिश किया गया है। तो exit of Reserve Bank deputy governor Viral Acharya, ये एक बहुत ही अनहैप्पी सीक्वेंस है जहां पर सेंट्रल बैंक के टॉप ऑफिशियल्स रिजाइन कर रहे हैं, अपने टेन्योर को पूरा करने से पहले ही वो पद छोड़ दे रहे हैं, और ऐसा तीसरी बार हुआ। इसके पहले गवर्नर उर्जित पटेल ने अपने पद को छोड़ा था, रघुराम राजन जी ने भी अपने आगे के टेन्योर को लेने से अस्वीकार कर दिया था। देखिए, ये दिखाता है कि जो रिलेशनशिप है गवर्नमेंट और सेंट्रल बैंक के बीच में, वो अभी भी अनईजी बनी हुई है, और जिस तरीके से जो टॉप के ऑफिशियल्स हैं वो डिपार्चर दे रहे हैं, ये दुर्भाग्यपूर्ण है। आचार्य का जो डिसीजन है वो तीन महीने पहले ही आ गया, जबकि उनका टेन्योर खत्म होने वाला था। ये सरप्राइजिंग नहीं था। सरप्राइजिंग क्यों नहीं था? क्योंकि डिस्प्यूट्स तो चल ही रहे थे, मतभेद तो चल ही रहा था सरकार के साथ। Last year AD Shroff memorial lecture में आचार्य जी ने वार्न किया था सरकार को कि अगर फाइनेंशियल मार्केट को स्मूथ नहीं रखा गया और सेंट्रल गवर्नमेंट की इंडिपेंडेंस को अगर सही नहीं रखा गया तो फाइनेंशियल मार्केट अच्छे से परफॉर्म नहीं करेगा और फाइनेंशियल मार्केट समस्या में पड़ सकता है। आचार्य ने इसके पहले ये भी आर्ग्यू किया था कि जो प्रॉम्प्ट करेक्टिव फ्रेमवर्क की मांग करती है सरकार वीक बैंक्स के लिए, ये भी उचित नहीं है, क्योंकि वीक बैंक्स को सबसे पहले तो मदद की आवश्यकता होती है ताकि उनका फर्दर कैपिटल का इरोजन ना हो, उसके बाद उनके ऊपर चेक्स एंड बैलेंसेस लगाए जाने की ज़रूरत होती है। सीधे उन्हें प्रॉम्प्ट करेक्टिव फ्रेमवर्क में ला देने से कई तरीके के रिस्ट्रिक्शंस बैंक के ऊपर इंपोज हो जाते हैं, जिससे वो और भी ज़्यादा डीजनरेट होने लगते हैं, डिग्रेड होने लगते हैं। इसके इतर एनबीएफसीज के मुद्दे पर सरकार का ये दावा रहा, ये स्टैंड रहा कि आरबीआई को इंटरवीन करना चाहिए। एनबीएफसीज के लिए भी, जैसे वो बैंक्स के लिए लेंडर ऑफ लास्ट रिजॉर्ट का काम करते हैं, जब कोई भी पैसा बैंक को नहीं देता तब आरबीआई देता है, उसी तरीके से उन्हें एनबीएफसी के लिए भी काम करना चाहिए। हालांकि उनका मत, विरल आचार्य का मत कुछ और था। उनका कहने का मतलब ये था कि ऐसा कोई भी स्ट्रॉन्ग केस नहीं है जिसमें ये प्रूव किया जा सके, ये कहा जा सके कि आरबीआई को एनबीएफसीज के लिए भी लेंडर ऑफ लास्ट रिजॉर्ट का काम करना चाहिए। आचार्य अभी जो रेट कट किए गए हैं टू फाइव बेसिस पॉइंट का रिडक्शन किया गया है रेपो रेट में, जिसे सिक्स परसेंट से five point seven five percent पे ला दिया गया है, वो इसके भी समर्थन में नहीं थे। तो कई तरीके के डिफरेंसेस लगातार बने हुए थे। अल्टीमेटली उन्होंने अपनी टेन्योर को पूरा करने से पहले ही अपने पद को छोड़ दिया। दुनिया भर के जो सेंट्रल बैंक्स हैं वो पॉलिटिकल प्रेशर को इस समय बियर कर रहे हैं। आचार्य का रेजिग्नेशन कई तरीके के सीरियस इशूज को हमारे सामने रिवील करता है कि आरबीआई की इंडिपेंडेंस एंड ऑटोनॉमी ज़रूरी है। ये ज़रूरी इसलिए भी है ताकि एक इन्वायरमेंट बना रहे आउटसाइडर जो पॉलिसी मेकर्स हैं उनके लिए। उनको ऐसा महसूस होना चाहिए कि इंडिया एक अच्छा मार्केट है जहां पर वो इन्वेस्ट कर सकते हैं। फॉरेन क्रेडेंशियल इंडिया का बना रहे, बेहतर रहे, इसके लिए ज़रूरी है कि यहाँ के इंस्टीट्यूशंस ऑटोनॉमस रहें। अगर ऐसा नहीं होगा तो भारत की साख खराब होगी। तीन जो सेंट्रल बैंकर्स हैं या सीनियर पॉलिसी मेकर्स आप उनको कह सकते हैं, उन्होंने अपने पद को छोड़ा है। इसके पहले के जो चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर रहे अरविंद सुब्रमण्यम, उन्होंने भी एक डिबेट इग्नाइट कर दी है, जिसके बाद आउटसाइडर्स का ट्रस्ट इंडिया के ऊपर कम हो सकता है। उन्होंने बोला कि जीडीपी की ग्रोथ को ओवर एस्टिमेट किया गया है, तो नुकसान तो होता ही है। एक ऐसा समय आ चुका है जहां पर सरकार लैटरल एंट्री के जरिए स्पेशलिस्ट को ब्यूरोक्रेसी में एंटर करवा रही है ताकि परफॉर्मेंस बढ़े। At the same time top officials अगर रेजिग्नेशन दे रहे हैं बिफोर कंप्लीटिंग देयर टेन्योर, तो ये एक रॉन्ग मैसेज देता है। कंक्लूजन में ये कहा गया है कि भारत एक ऐसी इकॉनमी है जो कि दावा करती है कि हम जल्दी ही फाइव ट्रिलियन डॉलर की इकॉनमी बन जाएंगे अगले पाँच सालों में। हमें दुनिया भर की अन्य इकॉनमीज के साथ ज़्यादा इंटीग्रेट होना है, तो हमें अपनी इनसिक्योरिटीज़ को ख़त्म करना होगा और इंटरनल सिस्टम को स्ट्रॉन्ग रखना होगा। ये पूरा आर्टिकल हमने यहाँ पर देखा। आगे बढ़ेंगे, देखेंगे अगला article the saving dilemma. Paper three से टॉपिक को जोड़िए again economic growth and development वाले पार्ट्स। एडिक्वेट डोमेस्टिक सेविंग बनी रहे, ये जरूरी होता है कि हम, ये जरूरी है ताकि हमारा मैक्रो इकोनॉमिक मैनेजमेंट अच्छा रहे। अब मैक्रो इकोनॉमिक से हमारा मतलब क्या है, मैक्रो इकोनॉमिक या फिर माइक्रो इकोनॉमिक से हमारा मतलब क्या होता है? देखिए, ये जो पूरी इकोनॉमिक थियरी है इसे ब्रॉडली दो पार्ट्स में डिवाइड किया जाता है, micro economy and macro economy. ये जो दो शब्दावलियां हैं इनको सबसे पहले रैगनर फ्रिस्क ने 1933 में इंट्रोड्यूस किया था। उसके बाद ये दुनिया भर में पॉपुलर हो गई और आज इनका फ्रिक्वेंटली इस्तेमाल किया जाता है। जो टर्म माइक्रो है और मैक्रो है ये ग्रीक वर्ड से डिराइव किए गए हैं। माइक्रो निकला है मिक्रोस से और मैक्रो निकला है मैक्रोस से, जिनका माइक्रो का मतलब होता है स्मॉल और मैक्रो का मतलब होता है बड़ा। सो जो माइक्रो इकोनॉमी है वो एक इंडिविजुअल यूनिट के एनालिसिस को टैकल करती है, जबकि मैक्रो इकोनॉमी पूरी इकोनॉमी को एज अ होल देखता है। तो इनमें डिफरेंस अगर आप देखना चाहते हो तो माइक्रो इकोनॉमी हमारी इकोनॉमी को छोटे-छोटे फ्रैक्शंस में देखता है। फॉर एग्जाम्पल, हम एक इंडिविजुअल की बात करते हैं कि एक पर कैपिटा इनकम क्या है, इंडिविजुअल की डिमांड क्या है, फर्म का कंजम्पशन ऑफ पर पर्सन क्या है, जबकि मैक्रो इकोनॉमी में हम पूरी इकोनॉमी को बड़े सिनेरियो में देखते हैं, जैसे कि पूरी इकोनॉमी की एग्रीगेट डिमांड क्या है, एग्रीगेट सप्लाई क्या है, इन्फ्लेशन का क्या स्टेटस है, कंजम्पशन रेट क्या चल रहा है, फॉरेन ट्रेड का क्या स्टेटस है, ये सारी चीजें हम मैक्रो इकोनॉमी में डील करते हैं। तो I hope कि अब आपको माइक्रो इकोनॉमी और मैक्रो इकोनॉमी में डिफरेंस तो क्लियर हो गया होगा ना। अब स्टार्ट करते हैं आर्टिकल के साथ। जो एम्पिरिकल एविडेंसेस हैं, एम्पिरिकल एविडेंसेस से हमारा मतलब प्रैक्टिकल एविडेंसेस से हैं जो कि साइंटिफिकली प्रूव्ड हों। जो साइंटिफिकली प्रूव्ड होते हैं उनको एम्पिरिकल कहा जाता है। तो जो एम्पिरिकल एविडेंसेस हैं वो ये दिखाते हैं कि जो डेवलपिंग इकोनॉमीज हैं उन्होंने जब भी positive long term growth avail की है तो सेविंग का बहुत ही की कंट्रीब्यूशन रहा है उसमें। और इंडिया जैसी फास्ट ग्रोइंग इकोनॉमी के लिए भी इन्वेस्टमेंट डोमेस्टिक सेविंग से ही आता है। सबसे पहले तो मैं आपको बता देता हूँ सेविंग का मतलब क्या है, डोमेस्टिक सेविंग का मतलब क्या है। सेविंग को समझने के लिए आपको कंजम्पशन को समझना होगा। कंजम्पशन आप समझ लेंगे तो आपको सेविंग समझ में आ जाएगी। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल तो हम इनकम की बात करते हैं। एक पर्सन है ए, इसकी पर एनम जो इनकम है वो वन लाख रुपीज है, सपोज़ वन लाख रुपीज है। अब ये जो इंडिविजुअल है ये sixty thousand rupees per annum consume कर लेता है, यानी कि खा लेता है, खत्म कर देता है। जैसा कि मार्क्स ने कहा है अपनी किताब में, कंजम्पशन इज़ डिस्ट्रक्शन, मतलब उसके बाद वो प्रोडक्ट खत्म हो जाता है जब उसे कंज्यूम कर लिया जाता है। तो तो साठ हजार रुपए का ये कंजम्पशन कर लेता है, फोर्टी थाउजेंड रुपीज इसके पास बच जाते हैं। तो ये पर्सन ए की फोर्टी थाउजेंड रुपीज सेविंग है। अब वो इस फोर्टी थाउजेंड रुपीज को बैंक में जमा कर देगा और बैंक उसे फिर से इन्वेस्टमेंट के चैनल चैनल में एंट्री कर देगा, मतलब किसी और को लेंड कर देगा। कोई इंडस्ट्रियलिस्ट है बी, वो इस चालीस हजार रुपए को ले लेगा और उसे कंपनी में अपनी इन्वेस्ट कर देगा, जिससे कंपनी में ज्यादा जॉब क्रिएट होगा, प्रोडक्शन बढ़ेगा, इकोनॉमी ग्रो करेगी। मतलब इस पर्सन ए की जो फोर्टी थाउजेंड की सेविंग थी वो अल्टीमेटली इन्वेस्टमेंट में कन्वर्ट हो जाती है और हमारी इकोनॉमी को ग्रोथ की ओर लेकर जाती है। Now you can see the link between saving and growth. Link आप समझ रहे होंगे। पर्सन ए ने जो चालीस हजार की सेविंग की वो बैंक में गया, बैंक से एक कंपनी के लेंडर ने लिया और उसने कंपनी में इन्वेस्ट कर दिया। इसीलिए मैक्रो इकोनॉमी में saving is equal to investment भी होता है, मतलब जो सेविंग होती है वही इन्वेस्टमेंट होती है। डोमेस्टिक सेविंग का मतलब यह है कि जो डोमेस्टिक हाउस होल्ड्स हैं वो कितना पैसा बचा रहे हैं। अगर कंजम्पशन बढ़ेगा तो सेविंग घट जाएगी, ध्यान दीजिएगा, कंजम्पशन बढ़ेगा तो सेविंग घट जाएगी, फिर इन्वेस्टमेंट भी घट जाएगा, इकोनॉमी की ग्रोथ गिरेगी। लेकिन अगर कंजम्पशन गिरेगा तो सेविंग बढ़ेगी, इन्वेस्टमेंट बढ़ेगा, इकोनॉमी ग्रो करेगी। तो सेविंग का ग्रोथ से बहुत ही प्रॉपर लिंक है। आप इस लिंक को समझ गए होंगे, मुझे उम्मीद है। तो देखिए, डोमेस्टिक सेविंग ऐसे ही प्राइवेट सेक्टर में भी होता है, एक कंपनी का अपना कंजम्पशन होता है, अपनी सेविंग होती है। तो एडिक्वेट डोमेस्टिक सेविंग बनी रहे इसके लिए जरूरी है, जरूरी है ताकि हमारा मैक्रो इकोनॉमिक मैनेजमेंट अच्छा बना रहे। और इंडिया के लिए ये अभी एक चैलेंजिंग काम है। अनफॉर्चुनेटली इंडियंस अब कम सेव कर रहे हैं। सेविंग रेट पिछले कुछ सालों में काफी तेजी से गिरा है। जो ओवरऑल सेविंग रेट है इसमें हाउस होल्ड की सेविंग आ जाती है, प्राइवेट सेक्टर की सेविंग आ जाती है। ये सेविंग रेट तेजी से नीचे जा रहा है। या अगर आप इनका प्रोपोर्शन देखें हमारे जीडीपी के पर्सपेक्टिव से, तो ये अभी 30.5% ऑफ जीडीपी आ गया है 2018 में, जबकि 2008 में 36.8% ऑफ जीडीपी था। पहले सेविंग ज्यादा थी, अब सेविंग गिर गई है। सेविंग गिरेगी तो क्या होगा? इन्वेस्टमेंट कम होगा, इन्वेस्टमेंट कम होगा, ग्रोथ गिरेगी। तो आप देख रहे हैं सेविंग गिरने से नुकसान होता है और सेविंग गिर रही है। हालाँकि इसके बीच में 2008 के बाद सेविंग जब 36.8% थी तो फ्लक्चुएशंस देखने को मिले ऊपर नीचे।
2012 के दौरान डाउनफॉल उसके बाद से स्टार्ट हो गया, सेविंग का जो रेट था वो गिरने लगा। ग्लोबल फाइनेंशियल क्राइसिस 2008 में आया था, उसके बाद हमारी सेविंग काफ़ी तेज़ी से नीचे गिर गई थी। 2009 के बाद प्रयास किए गए इसे रिकवर करने के, तीन सालों तक काफ़ी प्रयास किया गया, थोड़ा थोड़ा सेविंग रिकवर करने लगी, लेकिन 2012 के बाद फिर से गिरावट देखने को मिली। सेविंग के ट्रेंड को हम समझ लेंगे तो हम इसका ग्रोथ से अच्छा कोरिलेशन भी स्टैब्लिश कर पाएँगे। देखिए, सेविंग में सबसे बड़ा सेवर हाउस होल्ड सेक्टर होता है। जो हाउस होल्ड होते हैं वो सबसे अच्छी सेविंग करते हैं, उनके रेट में गिरावट देखने को मिली है। 2010 में जहाँ हाउस होल्ड सेविंग 23.1 परसेंट हुआ करती थी, 2018 में वो गिर के 17.2 परसेंट हो गई। तो ओवरऑल सेविंग में भी इनका परसेंटेज गिर गया। जो मेजर सोर्स ऑफ कंसर्न है वो ये है कि ट्रेडिशनली प्राइवेट कॉर्पोरेट सेक्टर को हमारा हाउस होल्ड सेक्टर ही सप्लाई किया करता था इन्वेस्टमेंट के लिए पैसे, पब्लिक सेक्टर के लिए भी। तो एक्चुअली में सोर्स ऑफ ग्रोथ कहीं ना कहीं हाउस होल्ड सेविंग रही है। जो हाउस होल्ड पैसा बचाता है उसे बैंकों में जमा करता है, वही प्राइवेट सेक्टर और पब्लिक सेक्टर के लोग उधार लेते हैं और इन्वेस्टमेंट करते हैं। तो अगर हाउस होल्ड सेविंग गिरेगी तो सीधा सीधा प्रभाव प्राइवेट इन्वेस्टमेंट और पब्लिक इन्वेस्टमेंट में भी पड़ेगा। और जो कंटिन्यूएशन है इस ट्रेंड में, मतलब सेविंग लगातार गिरती जा रही है, ये प्राइवेट इन्वेस्टमेंट को कर्व कर रही है, कम कर रही है। हाउस होल्ड सेविंग क्यों गिर रही है, ये एक सवाल है। इसका जवाब अगर आप जानना चाहते हैं तो आपको कंजम्पशन ट्रेंड पर जाना होगा। मैंने आपको शुरुआत में ही कहा था कि अगर आपको सेविंग समझनी है तो आपको कंजम्पशन समझना होगा। कंजम्पशन मैंने आपको बता भी दिया था कि हम कितना कंज्यूम कर रहे हैं, कितना खर्चा कर रहे हैं। नेशनल अकाउंट का डेटा ये दिखाता है कि पिछले कुछ सालों में प्राइवेट कंजम्पशन बढ़ा है। ध्यान दीजिएगा, मैंने आपको शुरू में बताया था, कंजम्पशन बढ़ेगा तो सेविंग गिरेगी, सेविंग गिरेगी इन्वेस्टमेंट गिरेगा, ग्रोथ गिरेगी। तो कंजम्पशन क्या हुआ, बढ़ गया। जबकि 2000 के पहले तक ये ट्रेंड ऐसा नहीं था, कंजम्पशन कम हो रहा था तो सेविंग बढ़ रही थी तो ग्रोथ मिल रही थी, लेकिन 2000 के बाद से ट्रेंड में एक बदलाव देखने को मिला है। तो देखिए, पहले जो कंजम्पशन हुआ करता था वो 65 परसेंट ऑफ आर जीडीपी हुआ करता था, लेकिन उसके बाद वो 2000 के ट्रेंड में गिर रहा था, वो 65 से गिर के 55 पे आ गया था। सेविंग जब कंजम्पशन गिरा तो सेविंग बढ़ी, तो हमारी इकोनॉमी का फायदा हुआ। लेकिन अब फिर से क्या देखने को मिला कि 2000 के बाद हमने देखा ये कि जो कंजम्पशन है वो फिर से बढ़ने लगा है, यानी कि 59.4 परसेंट पे कंजम्पशन आ गया है। मतलब कंजम्पशन बढ़ा, सेविंग गिर गई, सेविंग गिरेगी तो फिर ग्रोथ रेट गिरेगी, ये तो सामान्य सी बात है, हम शुरू से डिस्कस कर रहे हैं। देखिए, बेसिक कॉन्सेप्ट है मैक्रो इकोनॉमी की, ये समझेंगे नहीं तो आंसर्स को लिखने में बड़ी दिक्कत होगी, समझ तो आप रहे ही होंगे वैसे। देखिए, अब सेविंग इंडिया की गिर क्यों रही है, इसके लिए कई सारे कारण आप बता सकते हो। एक कारण तो ये है कि एक हाइपोथेसिस ये कहता है कि जो यंगर पॉपुलेशन है वो जितना कमाते हैं उससे ज़्यादा खर्च करना चाहते हैं, मतलब यंगर पॉपुलेशन कंजम्पशन ज़्यादा करता है, वो सेविंग नहीं करना चाहता, तो सेविंग नहीं करेगा तो फिर ओवरऑल इकोनॉमी को नुकसान तो होगा ही। और इंडिया में अभी जो 70 परसेंट वर्किंग एज पॉपुलेशन है वो 20 से 40 साल के बीच में है, मतलब ये सेविंग कर नहीं रहे हैं। जब ये सेविंग नहीं कर रहे हैं तो जो सेविंग में जो कंजम्पशन इनका ज़्यादा है तो कंजम्पशन का रेट इंडिया का ओवरऑल भी बढ़ रहा है। दूसरी तरफ जो गवर्नमेंट कॉर्पोरेशन की सेविंग है वो है तो, लेकिन सरकार सेव नहीं कर रही है, सरकार का फिस्कल डेफिसिट बहुत ज़्यादा है, इसीलिए वो पब्लिक सेक्टर की जो सेविंग है उसके रेट को भी गिरा दे रहे हैं। हालाँकि हमारा प्राइवेट सेक्टर अच्छा परफॉर्म कर रहा है, जहां एक दशक पहले उनकी सेविंग 7.4 परसेंट हुआ करती थी, वो बढ़ के 11.6 परसेंट आ गई है।
अगर कॉर्पोरेट सेविंग बढ़ेगी तो निश्चित तौर पर अपॉर्चुनिटी बढ़ने पर ये इन्वेस्टमेंट में कन्वर्ट होगी और इंडिया की ग्रोथ स्टोरी में एक की रोल प्ले करेगी। कंक्लूजन में ये बोला गया है कि देखिए, अगर सेविंग को हम अच्छी तरीके से बढ़ाते नहीं हैं तो इंडिया का जो करंट अकाउंट डेफिसिट है वो स्ट्रेस में आ जाएगा। क्लियरली अभी हमें सेविंग के वर्चुअल साइकिल को इन्हेंस करना होगा ताकि इन्वेस्टमेंट बढ़ सके और इंडिया की ग्रोथ बेहतर हो सके, जैसा कि पास्ट में हुआ करता था। इसके लिए हमें हाउस होल्ड फाइनेंशियल सेविंग पर फोकस करना होगा, लोग ज़्यादा सेव करें। इसके लिए ज़रूरी है कि हम फाइनेंशियल इंक्लूजन पे फोकस करें। अगर वो बैंकिंग से जुड़े होंगे तो जो वो सेविंग करेंगे वो बैंक में आएगा। इसके लिए हम उन्हें सेविंग के लिए इंसेंटिवाइज भी कर सकते हैं, मतलब अगर वो बैंक में पैसा जमा करते हैं, आप उनको ज़्यादा इंटरेस्ट दो तो वो सेविंग में ज़्यादा इंसेंटिवाइज होंगे। एट द सेम टाइम हमें प्रोडक्टिविटी इन्हेंसिंग रिफॉर्म्स भी लाने होंगे ताकि प्राइवेट सेक्टर अच्छा परफॉर्म करे, उनके पास सेविंग बढ़ेगी तो वो इन्वेस्टमेंट अच्छा करेंगे। तो इस तरीके से हम इंडिया की इकॉनमी को बेहतर कर सकते हैं अगर हम सेविंग को एनहेंस करने के लिए कदम उठाएँ तो। अच्छा आर्टिकल था, हमने यहाँ पर डिस्कस किया। एक क्वेश्चन मीन्स का है, explain the role of saving in a country's growth, also analyse why there is a declining trend in India saving and how can it impact our economy. 250 शब्दों में आप इस क्वेश्चन को रिप्लाई करने का प्रयास करिए। अगला आर्टिकल जो कि इमरजेंसी के ऊपर है, मैम डिस्कस करेंगी, सो कंटिन्यू विद हर।
अगला आर्टिकल बहुत महत्वपूर्ण है। आर्टिकल है revisiting the emergency general studies paper one से आप इसको एसोसिएट करेंगे। पोस्ट इंडिपेंडेंस वाला सेक्शन है, वहाँ पर टॉपिक मेंशन्ड है post independence consolidation and reorganisation within the country. देखिए, आज 40 साल हो चुके हैं इमरजेंसी को लगे हुए, 26 जून 2019 में है, लेकिन हम बात कर रहे हैं 26 जून 1975 की। टोटल 21 मंथ तक चला था ये इमरजेंसी, यानी कि 26 जून से लेकर के 21 मार्च 1977 तक इम्पोज रहा था इमरजेंसी और the then president Fakhruddin Ali Ahmed के द्वारा इम्पोज किया गया था, डिक्लेयर किया गया था स्टेट ऑफ इमरजेंसी को आर्टिकल 352 के तहत इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में जाना जाने वाला एक महत्वपूर्ण इतिहास है इमरजेंसी। हम बैकग्राउंड पर जा रहे हैं किस तरीके से इमरजेंसी लगने के बाद यहाँ की जो पॉलिटिकल सिस्टम है वो चरमरा गई थी और जो डेमोक्रेसी है उसकी कमर टूट गई थी। कैसे फंडामेंटल राइट्स और लीगल रेमेडीज का कहीं नामो निशान नहीं रहा था लोगों के लिए, तो आखिर ऐसा कैसे हुआ? जब हम बात इस इमरजेंसी की करते हैं तो वहाँ पर कांग्रेस पार्टी का भी नाम सामने आता है, तो इसलिए हिस्ट्री जानना बहुत ज़रूरी है कि कैसे कांग्रेस पार्टी एसोसिएटेड थी इस इमरजेंसी से जो 1975 में लगाई गई थी। देखिए, कांग्रेस पार्टी की शुरुआत 1885 में ही हो गई थी जब हम मूवमेंट लड़ रहे थे आज़ाद होने के लिए। लेकिन अगर हम बात करें एमिनेंट लीडर्स की तो इस पार्टी में बहुत बड़े-बड़े नेता, दिग्गज नेता ने इसके कमान को संभाला था आगे चल करके, जैसे कि महात्मा गांधी, वल्लभ भाई पटेल और जवाहरलाल नेहरू जैसे लोग इसमें शामिल थे। और यही नहीं बल्कि 1947 से जब कमान संभाली, जब पावर में आए ये पार्टी, तो इन लोगों ने लगातार 5 जनरल इलेक्शंस तक अपने डोमिनेंस को बरकरार रखा। ये अपनी चरम पर थे, लेकिन धीरे-धीरे जो पॉपुलैरिटी है कांग्रेस पार्टी की वो घटती चली गई।
बात है 1966 की, जब लाल बहादुर शास्त्री के आकस्मिक निधन के बाद मुद्दा ये हुआ कि कौन अगले प्रधानमंत्री होंगे भारत के, तो दो नाम सामने आया, इंदिरा गांधी और मोरारजी देसाई का। इनके बीच में एक टसल हुआ और Congress party parliamentary leadership election करवाया गया। यहाँ पर इंदिरा गांधी जी, जो कि जवाहरलाल नेहरू की बेटी हैं, उन्होंने मोरारजी देसाई को पीछे छोड़ते हुए, डिफीट करते हुए भारत की प्रधानमंत्री होने का पद संभाला और यहाँ तक कि भारत की पहली महिला प्रधानमंत्री होने का पद संभाला। हालाँकि ये नेशनल, इंडियन नेशनल कांग्रेस में 1959 में ही प्रेसिडेंट बन चुकी थी। तो यहाँ से शुरुआत होती है इस इमरजेंसी की, कैसे इंदिरा गांधी जी की सरकार में इमरजेंसी को लाया गया और ऐसी कौन सी सिचुएशन क्रिएट हो गई जहाँ पर इमरजेंसी को इम्पोज कर दिया गया। हम बात करते हैं डिटेल में इलाहाबाद कन्विक्शन की। 1971 जब जनरल इलेक्शन हेल्ड हुआ तो रायबरेली की सीट से इंदिरा गांधी ने फिर से एक बार जीत हासिल की और राज नारायण जो कि सोशलिस्ट लीडर थे उनको पीछे छोड़ा, उनको हराया। लेकिन इस हार के बाद राज नारायण जी माने नहीं, झुके नहीं। उन्होंने इलाहाबाद हाई कोर्ट में करप्शन का चार्जशीट दायर किया मिसेस गांधी के खिलाफ। उनका ये एलिगेशन था मिसेस गांधी के ऊपर कि इन्होंने इलेक्शन के दौरान जो सरकारी चीज़ें हैं, जो गवर्नमेंट मशीनरीज हैं, उसका इस्तेमाल किया और इस तरीके से उन्होंने चुनाव जीता है, जो कि गलत है और चुनाव को नल एंड वॉइड डिक्लेयर कर देना चाहिए। 1974 में जयप्रकाश नारायण, जो कि एक्स कांग्रेसमैन भी थे, एक्स सोशलिस्ट भी थे, इन्होंने भी बिहार में एक आंदोलन छेड़ दिया इंदिरा गांधी जी के खिलाफ, क्योंकि इनका ये मानना था कि सेंटर में करप्शन जोरों पर है और करप्शन को खत्म करना होगा इस पार्टी को, कांग्रेस पार्टी को, और इसके लिए इनका एक अपना आंदोलन शुरू हो गया बिहार में। तो एक तरफ इनके खिलाफ चार्जशीट दायर कर दिया गया इलाहाबाद हाई कोर्ट में, दूसरी तरफ देश के अलग-अलग जगहों पर ये मूवमेंट स्टार्ट हो गए। और 1975 में जून 12 जस्टिस जगमोहन लाल सिन्हा के द्वारा प्राइम मिनिस्टर को गिल्टी पाया गया। कुछ एक सबूत मिलने के बाद इनको ये माना गया कि इन्होंने मिसयूज किया है गवर्नमेंट मशीनरीज का अपनी इलेक्शन कैंपेन में, और इसके बाद कोर्ट को नल एंड वॉइड डिक्लेयर करना पड़ा इनके इलेक्शन को। इतना ही नहीं बल्कि इनको अगले छह साल तक किसी भी इलेक्शन को कंटेस्ट करने के लिए बैन कर दिया गया। अब इंदिरा गांधी कोई भी चुनाव नहीं लड़ सकती थी अगले छह साल तक, और ये जो इलेक्शन था जिसमें ये प्रधानमंत्री बन चुकी थी इसको भी नल एंड वॉइड कर दिया गया कोर्ट के द्वारा। अलग ऑपोजिशन के लीडर्स थे, इनके द्वारा मूवमेंट्स को बहुत तेज कर दिया गया। हालाँकि एक अपील दायर किया गया गवर्नमेंट के द्वारा और कहा गया कि इनको कुछ मोहलत दिया जाए। तब जस्टिस सिन्हा ने ही इनको 20 दिनों की मोहलत दी कि आप अपने सक्सेसर को ढूंढ सकते हैं अगले प्राइम मिनिस्टर बनाने के लिए और अपने इस्तीफे के बाद। लेकिन वंस अगेन उन्होंने फिर से एक अपील दायर किया कि हमें कुछ दिनों का और समय चाहिए और कंडीशनल स्टे, जस्टिस अय्यर के द्वारा दिए हुए कंडीशनल स्टे के बाद जो अपोजिशन लीडर्स थे वो बहुत गुस्से में आ गए, अग्रेसिव हो गए और उनकी डिमांड बहुत बढ़ गई कि मिसेस गांधी को रिजिग्नेशन देना ही होगा। और इसके लिए इवनिंग जून 25, 1975 को जेपी नारायण ने सिविल डिसोबीडियंस कैंपेन को स्टार्ट कर दिया कि जब तक जो प्रधानमंत्री हैं वो इस्तीफा नहीं देंगे तब तक किसी भी कानून को नहीं माना जाएगा। और इसके अगेंस्ट में जो गवर्नमेंट थी उन्होंने maintenance of internal security act को पास कर दिया, लगा दिया। और इस एक्ट के बाद 26 जून को ये एक्ट लगाया गया था। इसके बाद 100 से ज़्यादा लोगों को गिरफ्तार कर लिया जो लोग मिसेस गांधी को अपोज कर रहे थे और इमरजेंसी की शुरुआत यहाँ से हो गई। प्रेसिडेंट थे फखरुद्दीन अली अहमद, जिनकी डिक्लेरेशन पे ये इमरजेंसी लग गई और एडवाइस लिया गया था प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी के द्वारा। The authority for calling the emergency was under article 352। तो आर्टिकल 352 के तहत नेशनल इमरजेंसी को इम्पोज कर दिया गया इंडिया के इतिहास में। नाउ अब हम आर्टिकल पर आते हैं, आपको बैकग्राउंड पता चल गया है। तो आज 40 साल हो चुके हैं। राइटर ये बताते हैं कि किस तरीके से अपने पोजीशन को सिक्योर करने के लिए प्राइम मिनिस्टर ने उस वक्त पूरे देश को फासिस्ट स्टेट में कन्वर्ट कर दिया था इमरजेंसी को इम्पोज करके। फासिस्ट स्टेट का मतलब है कि एक डिक्टेटरशिप इम्पोज हो गई पूरे भारत में, डेमोक्रेसी चरमरा गई और किसी के भी फंडामेंटल राइट को सिक्योर नहीं किया जा रहा था उस वक्त। आर्टिकल में ये भी बताया गया है कि जो मीज़ा डिटेनीज थे, मतलब मीज़ा का फुल फॉर्म है यहाँ पर maintenance of internal security act, जो डिटेनीज थे वो लोग हैबिस कॉर्पस पिटिशन को उन्होंने दायर किया आर्टिकल 26 के तहत कि उनके फंडामेंटल राइट में कम से कम लाइफ एंड लिबर्टी का जो राइट है उसको अपहेल्ड किया जाए, उसको सिक्योर किया जाए। लेकिन हद तो तब हो गई जबकि पाँच मेंबर की एक बेंच बनाई गई सुप्रीम कोर्ट में और उनके द्वारा इस प्ली को खारिज कर दिया गया, स्ट्रक डाउन कर दिया गया। उसमें सिर्फ एक जस्टिस एच आर खन्ना थे जिन्होंने कि ये कहा कि नहीं, फंडामेंटल राइट को सिक्योर किया जाना चाहिए और वो भी लाइफ एंड लिबर्टी से जुड़ा हुआ जो फंडामेंटल राइट है उसका हनन नहीं होना चाहिए किसी भी सिचुएशन में। लेकिन बाकी के जो मेंबर्स थे उस बेंच में उन्होंने इसको सपोर्ट नहीं किया। और यहाँ पर यह बात कही जा रही है कि कैसे जब जज जो कि सिविल राइट्स और लिबर्टीज, ह्यूमन राइट्स की बात करते थे, उन्होंने भी अलग बातें करनी शुरू कर दी थी इस डोमिनेंस के प्रभाव में आकर के। तो मुद्दा यह है कि क्या आज की स्थिति में इमरजेंसी को इम्पोज करना इतना आसान होगा?
नहीं। अगर आप कहते हैं ये आसान है तो नहीं है, इसके दो पॉइंट हमारे सामने हैं। पहला तो फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट के तहत कॉन्स्टिट्यूशन में ये बदलाव किया गया और उसमें ये क्लियर किया गया कि किसी भी इमरजेंसी के दौरान आर्टिकल 20 और 21 का वायलेशन नहीं किया जा सकता, can not be tempered even emergency. दूसरा ये है कि उस टाइम पर सिर्फ एक आध टेलीविजन चैनल हुआ करते थे, जैसे कि दूरदर्शन, और इन चैनल्स को कंट्रोल करना आसान होता था सरकार के द्वारा। लेकिन आज के टाइम पे जो सोशल मीडिया है वो बहुत ज़्यादा फैली हुई है। आप कह सकते हैं कि एक कोई इवेंट होता है और आपके सामने मैसेज का एक बहाव, एक सैलाब आ जाता है, तो आप आज के टाइम पे सोशल मीडिया को रोक नहीं सकते। हाँ, इन्फ्लुएंस तो आज भी होती है मीडिया, ऐसा नहीं है, लेकिन आप किसी भी चीज़ को छुपा नहीं सकते, कंट्रोल नहीं कर सकते, बिकॉज डाइवर्सिटी बहुत ज़्यादा है, वेराइटीज़ बहुत ज़्यादा हैं। तो ये दो रीज़न है जिससे कि आज के टाइम पर इमरजेंसी को उस तरीके से इम्पोज करना आसान नहीं होगा। दूसरी तरफ अगर हम निगेटिव पॉइंट्स को देखें तो ऐसा ना हो, इसके लिए स्ट्रॉन्ग लीडर का होना बहुत ज़रूरी है, स्ट्रॉन्ग अपोजिशन का होना बहुत ज़रूरी है, जो कहीं ना कहीं आज हमारे सामने नहीं है। राइटर ये बताते हैं कि लीडर ऑफ अपोजिशन के स्ट्रॉन्ग ना होने की वजह से भी कई बार हमें आज के एरा में भी एक, एक डिक्टेटरशिप जैसे डिसीजंस को, अ, बियर करना पड़ता है। एग्जाम्पल्स कई सारे हैं आपके सामने, जैसे कि आधार का मुद्दा ही है या ऐसे और भी कई सारे इश्यूज हैं जिसको आप अपने तरीके से देख सकते हैं। दूसरा इशू ये है कि आज जो हमारी गवर्नमेंट है वो कहीं ना कहीं प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट ज़्यादा दिख रही है rather than parliamentary form of government, because अगर किसी एक व्यक्ति का अस्तित्व बहुत ज़्यादा होता है पार्टी में और गवर्नमेंट में, सरकार में, तो ऐसा लगता है कि सिर्फ वही एक व्यक्ति पूरे सरकार को चला रहे हैं। तो ये इस आर्टिकल में कहा जा रहा है। कंक्लूजन बहुत अच्छा है, इसको आप यूज कर सकते हैं that for a vibrant democracy transparency is an important requisite. बहुत ज़रूरी है कि एक वाइब्रेंट डेमोक्रेसी के लिए ट्रांसपेरेंसी होनी चाहिए। हमारे यहाँ पर इंस्टीट्यूशंस हैं, उनको इंडिपेंडेंस और प्रॉपर ऑटोनॉमी देनी होगी, सो that हम अपने यहाँ पर डेमोक्रेसी को बचा पाएँ। आइए आपके लिए क्वेश्चन है, आप इसका आंसर लिखेंगे। 250 वर्ड में आप इसका, इसको ट्राई करेंगे। Do you think the emergency power mentioned in Indian constitution undermine the federal structure of India? Discuss. 250 word में आप इसको क्वेश्चन को ट्राई करें, 8 मिनट्स में लिखने की कोशिश करें। आपके पास कई सारे फैक्ट्स हैं, you can write better answer. तो आज interview का क्वेश्चन देखते हैं, कौन सा क्वेश्चन हमारे सामने है। Tell us someone of your action that are harming our environment. जैसा आपको मालूम है हर दिन एक ना एक आर्टिकल आप पढ़ते रहते हैं एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करने के लिए, तो आप खुद भी ये बताएँगे कि आपके कौन से ऐसे एक्शन हैं। और दो तीन तो मैं अभी आपको बता सकती हूँ, जैसे कि आप में से बहुत सारे लोग नल का पानी यूँ ही खुला छोड़ देते हैं और आपको लगता है कि कोई बात नहीं, ब्रश भी हो रहा है और पानी भी चल रहा है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। कुछ लोग फैन ऑन करके छोड़ देते हैं जबकि आप कमरे में नहीं होते हैं। कुछ लोग लाइट्स यूँ ही बहुत सारी लाइट्स को ऑन करके छोड़ देते हैं। तो ऐसे छोटी मोटी जो आपकी एक्टिविटीज़ है वो ओवरऑल एनवायरनमेंट पर फ़र्क डालती है, ये आपको समझना होगा। तो आप बहुत ही ईमानदारी से अपना कोई भी एक्शन लिखेंगे कमेंट बॉक्स में और उसके बाद आप उस एक्शन को कंट्रोल करने की कोशिश करेंगे। तो थैंक यू सो मच, आज के लिए इतना ही। Thanks a lot, keep studying, thank you very much.